हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज मैं फिर आ गई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेके। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ब्रेड Aloo Tikki Sandwich. बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ये ज़रूर पसंद आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी। Tikki के लिए मैंने इधर बॉइल्ड आलू लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ छोटे चॉप्ड हरी मिर्ची। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च अवॉइड करना। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ चॉप्ड पुदीना पत्ता, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पुदीना पत्ता नहीं डालना तो आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ half teaspoon red chilli powder. जितना मिर्ची आपको पसंद होगा आप उतना डालना। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून काला नमक और डालूंगी मैं हाफ टी स्पून नॉर्मल नमक। आप क्वांटिटी अपने टेस्ट बड्स के अनुसार चेंज कर सकते हैं। फिर मैं इसमें डालूंगी आधा नींबू का रस। नींबू के रस से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा। एक ही बारी में ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा हम डालते रहेंगे और इसे ना मिक्स करते रहेंगे जब तक कि इसकी बाइंडिंग अच्छे से नहीं हो जाती। तो मैंने टोटल इधर टू टेबल स्पून चावल का आटा यूज़ किया है। आप देख सकते हैं बाइंडिंग बहुत अच्छे से हुई है। मैंने ठंडे उबले हुए आलू यूज़ किए हैं। ठंडे आलू अगर आप यूज़ करते हो ना तो बनाने में इजी भी रहता है और उसकी बाइंडिंग भी अच्छे से होती है। और फिर ना मैंने इसके ऊपर से बस थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया है। पंद्रह मिनट या आधा घंटा, जितना आपके पास टाइम होगा आप उतने देर रेस्ट में रखना। मैं इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट में रख दूंगी। तो अब आधे घंटे बाद मैंने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करा है। जितना बड़ा आपको Tikki बनाना होगा आप उतना बड़ा पेड़ा लेना आलू का, और फिर उसे ना अपने हाथों से सर्कल सर्कल करके घुमाना, जैसे हम पेड़े बनाते हैं आटे के। इसीलिए मैंने हाथों पे थोड़ा ऑयल ग्रीस करा है जिससे कि हाथों पे वो चिपके ना। और जब ये पूरा सर्कल बन जाए तो अपने हाथों से हल्का प्रेशर देना है, ज़्यादा भी तेज़ नहीं, हल्का प्रेशर देते हुए इसे थोड़ा सा फ्लैट कर देना है। तो देखिए हमारी Tikki बनके बिल्कुल रेडी है। साइज आप अपने हिसाब से रखना। और फिर अब मैं बाकी टिक्कियों को भी ऐसे ही बना के तैयार कर लूंगी। टिक्कियों को मैं तवे पे ही फ्राई करूंगी, इसीलिए मैंने इस पे थोड़ा सा तेल ग्रीस कर लिया है। मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल जब थोड़ा सा गर्म हो गया, मैंने इस पे रख दिया टिक्कियों को और एकदम मीडियम फ्लेम करके इसे क्रिस्पी लाल होने तक हमें फ्राई करना है। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने ऑयल बहुत ज़्यादा कम यूज़ किया है, आप चाहें तो थोड़ा तेल ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। फिर अब ना इसका एक साइड अच्छे से पक गया है। अब मैं क्या करूँगी, इसे पलट दूंगी और इसका ऑपोजिट साइड भी ना वैसे ही लाल करके फ्राई कर लूँगी। तो बस टिक्कियाँ एकदम रेडी है। मैंने धीमी आंच में इसे क्रिस्पी लाल होने तक फ्राई करा है। आलू पहले से पका था इसलिए पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। अब मैं इसे अलग से निकाल लूँगी। तो चलिए बना लेते हैं अब एक मैजिकल चटनी। तो उसके लिए मैंने लिया है इधर पुदीना पत्ता, उस पर डाला मैंने थोड़े से कच्चे आम के स्लाइसेस और मैंने डाला तीन चार हरी मिर्ची। जितना मिर्ची आपको पसंद हो उतना डालना। और डाला मैंने इस पर स्वाद अनुसार नमक और बहुत थोड़ा पानी डालना है और फिर इसे कर लेना है अच्छे से ब्लेंड। और ये चटनी ना बहुत सही लगता है खाने में। तो अब मैंने इधर लिए हैं दो ब्रेड, जिसको मैंने नॉर्मल बटर से सेक लिया है। एक में मैं लगाऊंगी हरी चटनी, जिसकी अभी रेसिपी मैंने आपको बताया, और वही फिर मैं एक में लगाऊंगी इमली की चटनी। फिर मैं इसमें रख रही हूँ दो Tikki, आपको जितना रखना होगा आप उतना रखना। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा दही, जिसको मैंने नमक और चीनी से फेंट लिया है। चीनी ज़्यादा भी नहीं डालना है, बस थोड़ा सा टेस्ट को बैलेंस अप करने के लिए मैंने चीनी डाला था। बस फिर दूसरे ब्रेड स्लाइस से इसको कवर कर देना है। तो बस हमारी Aloo Tikki Sandwich बिल्कुल रेडी है। रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पे न्यू है तो Subscribe ज़रूर करना, क्योंकि मैं डेली अलग अलग रेसिपीज लाती रहती हूँ। तो मैं फिर मिलूंगी आपको एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।